भगवान गणेश ने भगवान शिव और पार्वती की परिक्रमा करके यह बताया था कि आप जहाँ चाहें वहाँ खुद का नया संसार बसा सकते हैं। भगवान गणेश के लिए अपने माता-पिता की परिक्रमा करना ही संसार की परिक्रमा करने के बराबर था। इसलिए आज हम गणेश चतुर्थी के मौके पर आपको भगवान गणेश के बारे में कुछ ऐसी बातें बताएँगे जो आपके बहुत काम आ सकती हैं। क्या आप जानते हैं भारत में लोग अपनी गाड़ियों में Ganeshji की मूर्ति क्यों लगाते हैं? भारत में घरों के प्रवेश द्वार पर Ganeshji विराजमान क्यों रहते हैं? और हम शुभ काम से पहले श्री श्री गणेशाय नमः क्यों लिखते हैं? आज हम आपके लिए भगवान गणेश की संपूर्ण गाइड लेकर आए हैं जो आपके जीवन को बदल सकती है और आपको बुद्धिमान भी बना सकती है, क्योंकि Ganeshji बुद्धि के भी भगवान हैं। पहली बात, भगवान गणेश को बुद्धि का देवता माना जाता है। उनकी बुद्धि इतनी शुद्ध है कि किसी भी देवता की पूजा से पहले उनके नाम का स्मरण किया जाता है और हर पूजा पाठ और शुभ काम की शुरुआत ओम श्री गणेशाय नमः से होती है। जीवन का आधार भी बुद्धि है। अगर आपकी बुद्धि बुराई और असत्य के साथ है तो यही आपके जीवन की सबसे बड़ी रुकावट होगी। लेकिन अगर आपकी बुद्धि अच्छाई के साथ है, सत्य के साथ है, तो कोई भी विघ्न आपका कुछ बिगाड़ नहीं पाएगा। दूसरी बात, भगवान गणेश की दो पत्नियाँ हैं, Ridhi और सिद्धि। Ridhi का अर्थ है संपन्नता और सिद्धि का अर्थ है सफलता। लेकिन जीवन में आपको कितनी संपन्नता और कितनी सफलता हासिल होगी यह भी इस पर निर्भर करता है कि आप अपनी बुद्धि का इस्तेमाल कैसे करते हैं। तीसरी बात, भगवान गणेश के पुत्रों के नाम है लाभ और क्षेम। क्षेम का अर्थ शुभ होता है, इसीलिए आप shubh labh भी कहते हैं। अक्सर आपने देखा होगा लिखा होता है shubh labh. Ganeshji के पुत्र बताते हैं कि आप जीवन में लाभ यानी सफलता को अर्जित तो कर सकते हैं, लेकिन यह सफलता तब तक फलदायी नहीं होती जब तक आप इसे संभाल कर ना रख पाए। इसलिए सफलता के सफलता हासिल करने के बाद भी अपने पांव हमेशा जमीन पर रखे रहने चाहिए। चौथी बात, भगवान गणेश की मानस पुत्री का नाम संतोषी है। जब आप अपनी बुद्धि और विवेक से ही सही मार्ग पर चलते हुए सफलता और संपन्नता हासिल करते हैं और बिना अहंकारी हुए उसे सहेज कर रख पाते हैं, तो आपके जीवन में संतोष आता है और भगवान गणेश की मानस पुत्री संतोषी इसी का प्रतीक है। इसलिए सफलता के साथ संतोष भी जरूरी है। पांचवी बात, भगवान गणेश को जब पार्वती ने यह निर्देश दिए कि वो किसी को भी अंदर ना आने दें, तो Ganeshji बाल गणेश के रूप में जब वो थे, वो अपनी मां का कहना मानते हुए दरवाजे पर खड़े रहे, द्वार पर खड़े रहे और उन्होंने शिव जी को भी अंदर नहीं आने दिया। क्रोध में आकर शिव जी ने बाल गणेश का सिर काट दिया, यानी भगवान गणेश अपने कर्तव्य के लिए अपना शीश कटवाने को भी तैयार थे। उनसे आप सीख सकते हैं कि कर्म और कर्तव्य से ऊपर कुछ नहीं होता, जीवन भी नहीं।
जब शिवजी ने Ganeshji का सिर काटने के बाद उनके सिर के ऊपर हाथी का सिर लगाया, तब पार्वती ने कहा कि लोग इस रूप में Ganeshji की पूजा कैसे करेंगे। इसके बाद शिवजी ने यह वरदान दिया कि सभी देवी देवताओं में सबसे पहले Ganeshji की ही पूजा होगी। इसके अलावा Ganeshji जल के भी देवता हैं और पृथ्वी पर जब कहीं कुछ और नहीं था तब चारों तरफ सिर्फ जल ही हुआ करता था। Ganeshji को वाणी का देवता भी कहा जाता है क्योंकि वो बुद्धि को सत्य का पालन करने की प्रेरणा देते हैं और जब आप सत्य का पालन करते हैं तो वो आपके वाक्यों को शक्ति भी देते हैं। आपने कभी सोचा है कुछ भी लिखने से पहले श्री गणेशाय नमः क्यों लिखा जाता है? असल में व्याकरण में अक्षरों को गण कहते हैं। Ganeshji अक्षरों के देवता हैं, इसलिए उन्हें गणेश कहा गया। इसीलिए शास्त्रों में कहा गया है कि चाहे आप कविता लिखें या बही खाता बनाएं या लिखने से जुड़ा कोई काम शुरू करें, उससे पहले श्री गणेशाय नमः जरूर लिखें। Ganeshji को सभी कलाओं में निपुण माना गया है, कलाओं के देवता माना गया है। आपको उनकी कुछ मूर्तियां ऐसी भी दिखेंगी जिसमें वो आपको वाद्य यंत्र बजाते या नृत्य करते हुए दिखेंगे। इसलिए कला के क्षेत्र में भी सबसे पहले Ganeshji का स्मरण होता है। Ganeshji को कवियों की बुद्धि का स्वामी माना जाता है क्योंकि वो विचार को जन्म देते हैं और फिर उसे कलात्मक तरीके से व्यक्त करने का सामर्थ्य भी आपको देते हैं। Ganeshji को मंगल मूर्ति इसलिए कहते हैं क्योंकि वो विघ्न हरते हैं, समृद्धि लाते हैं और उन्हें मुहूर्त का भी देवता माना जाता है। शास्त्रों के मुताबिक कोई भी शुभ कार्य मुहूर्त देखकर होता है और यह मुहूर्त नक्षत्रों की चाल देखकर तय होता है और Ganeshji को सभी नक्षत्रों का देवता कहते हैं। इसलिए किसी भी शुभ कार्य का आरंभ Ganeshji की पूजा के साथ ही होता है। Ganeshji को सिद्धिदाता इसलिए कहते हैं क्योंकि Ganeshji श्रद्धा और विश्वास के प्रतीक हैं। उन्हें शिव जी और पार्वती ने जन्म दिया। शिव जी को विश्वास और पार्वती को श्रद्धा का प्रतीक माना जाता है और जब तक आप किसी काम को श्रद्धा और विश्वास के साथ नहीं करते, आपको उसमें दक्षता यानी सिद्धि हासिल नहीं होती। इसलिए जब भी आप किसी काम की शुरुआत करें, Ganeshji का स्मरण करके उसे श्रद्धा और पूरे विश्वास के साथ पूरा करने का प्रण लें, तब आपको सफलता मिलेगी। Ganeshji का वाहन एक चूहा है। चूहे का काम है अच्छी चीजों को कुतरना। कुतर्क शब्द कुतरने से ही बना है। अच्छी बातों और सत्य को कई लोग अपने कुतर्क से विकृत कर देते हैं, इसलिए ऐसा करने वालों पर नियंत्रण जरूरी है। Ganeshji के विशाल और चूहे के छोटे शरीर का संकेत यह है कि सुबुद्धि विशाल हो तो कुबुद्धि पर नियंत्रण किया जा सकता है। Ganeshji की मूर्ति को वाहनों में इसलिए लगाते हैं क्योंकि वो सभी दिशाओं के देवता माने गए हैं, इसलिए वो वाहन चलाते हुए सभी दिशाओं में आपकी रक्षा करते हैं और इसके अलावा वो रास्ते में आने वाले तमाम विघ्नों यानी परेशानियों से यानी सड़क दुर्घटनाओं से भी आपको बचाते हैं। आपके मन में सवाल भी होगा कि घरों और दफ्तरों के प्रवेश द्वार पर Ganeshji की मूर्ति क्यों लगाई जाती है? ऐसा इसलिए क्योंकि Ganeshji देवताओं में श्रेष्ठ हैं। घरों के बाहर अक्सर ओम भी लिखा होता है और स्वास्तिक भी बनाया जाता है क्योंकि ये दोनों शुभंकर यानी शुभ फल देने वाले माने जाते हैं और Ganeshji को भी शुभंकर कहा जाता है। ग्रंथों में लिखा है कि ओम और स्वास्तिक भी असल में Ganeshji के ही रूप हैं, इसलिए घर और दफ्तरों में प्रवेश द्वार पर Ganeshji की प्रतिमा स्थापित की जाती है। भगवान गणेश को वक्रतुंड महाकाय भी कहते हैं। इसका अर्थ है हाथी के जैसे विशाल शरीर वाले। उनका सिर, कान, नाक यानी सूंड और पेट हाथी की तरह विशाल काय हैं। बड़ा सिर बड़ी सोच का और छोटी बातों में समय न गंवाने का प्रतीक है। Ganeshji के बड़े कान बताते हैं कि जीवन में बोलने से ज्यादा सुनना महत्वपूर्ण होता है। बड़ी नाक यानी उनकी सूंड बताती है कि परिस्थितियों को पहले ही सूंघ लेने यानी आने वाले समय का अंदाजा पहले से लगाने की कला हम सबको विकसित करनी चाहिए। बड़ा पेट पचाने की क्षमता का प्रतीक है। चाहे आप जीवन में धन अर्जित करें, सफलता अर्जित करें, बड़ा पद हासिल करें या प्रतिष्ठा, लेकिन आपके पास ये सब पचाने की क्षमता होनी चाहिए। इसीलिए आपने देखा होगा हमारे देश में बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सेलिब्रिटीज बन जाते हैं, सफलता ले लेते हैं और सफलता के बाद उनके दिमाग खराब होने शुरू हो जाते हैं। Ganeshji की पत्नियों का नाम Ridhi और सिद्धि है, लेकिन अक्सर भगवान गणेश की पूजा देवी लक्ष्मी के साथ होती है। कभी आपने सोचा है कि देवी लक्ष्मी और भगवान गणेश को एक साथ क्यों रखा जाता है, जबकि लक्ष्मी जी भगवान विष्णु की पत्नी है, लेकिन लक्ष्मी गणेश की पूजा एक साथ इसलिए होती है क्योंकि Ganeshji को बुद्धि का देवता माना जाता है, जबकि देवी लक्ष्मी को धन और संपदा की देवी माना जाता है। इसलिए बुद्धि के साथ धन और संपदा को अर्जित करने के लिए दोनों की पूजा एक साथ की जाती है। भगवान गणेश सिर्फ भारत के लोगों के ही आराध्य नहीं है, बल्कि उनके फुटप्रिंट्स पूरी दुनिया में आपको दिखेंगे। Ganeshji को समर्पित प्राचीन मंदिर दुनिया के किन-किन देशों में मौजूद हैं, आप इस नक्शे पर देखिए। Ganeshji की पूजा दुनिया के सबसे बड़े मुस्लिम आबादी वाले देश इंडोनेशिया में भी होती है। इंडोनेशिया की करेंसी पर Ganeshji की तस्वीर अंकित है। इंडोनेशिया में ही माउंट ब्रोमो ज्वालामुखी के पास भगवान गणेश की 700 वर्ष पुरानी प्रतिमा है, जो इस समय आपके स्क्रीन पर है। जापान में Ganpati के 250 मंदिर हैं। जापान में Ganeshji को कंजी टेन के नाम से जाना जाता है। जापानियों के लिए वो सौभाग्य और खुशियों को लाने वाले देवता है। कई वर्ष पहले अफगानिस्तान के पख्तियां प्रांत में Ganeshji की 5वीं शताब्दी की एक प्रतिभा, प्रतिमा मिली थी और इसी तरह से चीन, पाकिस्तान और वियतनाम जैसे देशों में भी Ganeshji की सैकड़ों हजारों वर्ष पुरानी प्रतिमाएं मिली हैं, जो आप अपनी स्क्रीन पर अभी देख रहे हैं।